पंजाब के लुधिहाना में जन्में दो प्लियर्स को UAE में T20 कवर्ड कप में खेलने का मौका मिला है एक है न्यूजिलेंड के स्पिनर इंदर बीड सिंग सोडी यानि इस सोडी और दूसरे उमान के ओपनिंग बैट्समेन जतिंदर सिंग न्यूजिलेंड 26 अक्टूबर को पाकिस्तान के किलाब केले गए मैच में बेशक पांच विकेट से आर गया लेकिन इस सोडी ने पाकिस्तान के दो टॉप बैट्समेन मुहम्मद रिजवान और फक्र जमा को आउट कर अपनी उप्योगिता दिखाई इस सोडी ने इस मैच में चार ओवर में 29 रन देकर दो विकेट लिए सोडी अब 29 साल के हैं जब वो 4 साल के थे तो उनका परिवार लुधियाना से न्यूजिलेंड के साउथ आक्लेंड में जाकर बस गया था इस के पिता राजबीर सिंग सोडी डॉक्टर और मा सिम्रत कॉर्ट टीचर हैं 2019 में इस सोडी की शादी न्यूजिलेंड मूल की एंजेलिना के साथ हुई सोडी पहले मीडियम पेस बॉलिंग किया करते थे लेकिन उनके मैंटर और न्यूजिलेंड के पूर स्पिनर दीबक पठेल ले उन्हें लेक स्पिन बॉलिंग की सला दी सोडी ने 2012-13 में प्लंकट शील्ड सीजन में नॉर्धन डिस्टिक टीम से खेलते हुए फर्स्ट ट्रास क्रिकेट करियर की शुरुआत की 2013 में न्यूजिलेंड के बांगलादेश टूर के दौरान सोडी को टेस्ट मैच टीम के लिए चुना गया सोडी ने 2014 में अपना पहला टी-20 इंटरनेशनल मैच वेस्ट इंडीस के खेला इसी तरह सोडी को 2015 में जिम्बाववे के खिलाब पहला वंडे इंटरनेशनल खेल ले का मौका मिला 2018 और 2019 में सोडी IPL में राजिस्थान रॉयल्स के लिए खेल चुके हैं IPL 2021 में सोडी राजिस्थान रॉयल्स के साथ लाइजन ओफिसर्स के तौर पर जोडे रहे सोडी सिर्फ क्रिकेट के पिछ पर ही बोलिंग के कमाल के लिए नहीं जाने जाते वो रैप सिंगर भी हैं क्रिकेट पर बेस्ट उनका आइसाइस सोडी नाम से गाया रैप बहुत हिट रहा था इसे न्यूजिलेंड क्रिकेट ने अपने यूट्यूब चैनल पर अप्लोड भी किया दीपक पडेल, जीतन पडेल और तरुन नेथला भारतिय मूल के ऐसे खिलानी है जो न्यूजिलेंड के और से इंटरनेशनल क्रिकेट खेले लेकिन इन सभी का जन न्यूजिलेंड में ही हुआ इस सोडी पहले ऐसे प्लेयर हैं जिनका जन भारत में हुआ और वो न्यूजिलेंड की टीम से खेले प्यूरो रिपोर्ट देश तावा आपको ये वीडियो कैसा लगा? या अगर आपके दिमात में कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा वीडियो पसंद आई? तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें फिर मुलागात हो गया आपसे तब तक के देर नमस्कार